स्विजरलेंड यूरोप के सबसे खुपशुरत देश में से एक है और स्विजरलेंड की प्राक्रुतिक सुन्दर्ता परियाटकों को अपनी और आकर्सित करती है आलपस पहारियों से गीरा यह देश यूरोप की घुमने वाली जगहों में सामिल है स्विजर लेंड के परियतन स्थलों का ब्रमन करने के लिए लोग दुनिया भर से आते हैं यदि आप धर्ती पर स्वर्ग जैसा अनुबव करना चाहते हैं तो एक बार स्विजर लेंड की यात्रा जरूर करें क्योंकि स्विजर लेंड को धर्ती का स्वर्ग भी कहा जाता है स्विजर लेंड की प्राकृतिक सुन्दर्ता को कई फिल्मों में फिल्माया गया है और पहारी दुनिया में बसा यह आकरशित देश फिल्मी दुनिया में अत्यदिक लोग प्रिया हुआ है स्विजर लेंड परियतन स्थल अपनी मेहमान नवाजी के लिए भी जाना जाता है प्रक्रूती प्रेमी, ट्रेकिंग के सौकिन व्यक्ति तथा कैम्पिंग जैसी गती विदियो में रूची रखने वालों के लिए स्विजर लेंड एक सांदर स्थान है यदि आप भी प्रक्रूतिक सुंदर्ता के धनी देश स्विजर लेंड के बारे में अधिक जनना चाहते हैं तो हमारे वीडियो को एंड तक जरूर देखें स्विजर लेंड यूरोप महाद्रिप के कैंद्रम में सित एक बहुत ही खूपसुरत देश है यदि आप स्विजर लेंड की यात्रा पर है तो हम आपको बता दे कि स्विजर लेंड में कई खूपसुरत परियाटन स्थल है जिनकी यात्रा पर भी आप जा सकते हैं और अपनी चुटियां का मज़ा ले सकते हैं स्विजलेंड के प्रमुक परियाटन स्थलों में सामिल जूरिक बहुत ही आकरसक सहर है जो की इंटरनेशनल बैंकिंग और वित्विभग के लिए जाना जाता है जूरिक स्विजलेंड का सबसे बड़ा सहर है और स्विजलेंड के उत्तरमध्यों में स्थीत है परियाटकों के लिए इस खूप सुरत सहर में बहुत सारे चर्च, म्यूजियोम, थियाटर, पार्क और जीले देखने के लिए मिल जाएगी इसके साथ ही स्विजरलेंड के जूरिक में कई नाइट प्लब भी है जो परियाटकों को और कहीं देखने को नहीं मिलेंगे स्विजरलेंड परियाटन में देखने वाली खूप सुरत जगह में सामिल जीनेवा भी है जिसे स्विजरलेंड का सबसे सांच सहर माना जाता है स्विजरलेंड चॉकलेट्स और गड़ियों के लिए बहुत फेमस देश है और जीनेवा इन्वियवसाई का कैंद्र है जीनेवा स्विजरलेंड का दूसरा सबसे बड़ा सहर है जो कि सयुक्त राष्ट्र संगठन का मुख्यालई भी है जीनेवा में बहुत ही फेमस मोटर्स होता है जो दुनिया भर के लोगों को अपनी तरफ आकरसीत करता है जीनेवा में कई दर्सनिया जगह है जहां गूम कर आपको बहुत आनंद भी लेगा स्विजरलेंड टूरिजम में गूमने वाली जगहों में सामिल लिउसरन सहर एक खूबसुरत परियतन स्थल है जो कि निलम जील के उत्तरी सिमा पर स्थित है निलम जील स्विजरलेंड की चौथी सबसे बड़ी जील है लिउसरन स्विजरलेंड का एक छोटा सा सहर है परन्तु यह बहुत ही आकरसक है इस सहर में बहुत पूराने ब्रीज है जो कि परियतोकों के आकरसन का केंद्र बने हुए है स्रीजलेन में गुमने के प्रसिद्ध स्थानों में से एक स्रीज नेशनल पार्क है जो कि इटली की सीमा पर एंगदिन गाटी पर स्थीत है स्रीजलेन के इस मसहूर परियतन स्थल की स्थापना सन 1914 में हुई थी स्वीज नेशनल पार्क में परियतकों को वन्य जीव अभ्यारणिय देखने को मिलता है स्वीजलेन की राजदानी बर्न बहुत ही खूब सुरत सहर है जो की वियवसाई के लिए जाना जाता है बर्न में गडियों का तथा चलती फिर्टी कट फुटली का वियवसाई बहुत फैमस है बर्न के आकर्सन में सामिल एक बहुत ही लंबा चर्च यहाँ पर स्थीत है अगर आप स्वीजलेन में इस आकर्सन स्थल को अपनी फैमिली के साथ देखने जाएंगे तो हैरान रह जाएंगे बर्न सहर के बलू पार का नजारा जरूर देखे फ्रेंड्स दे राइन फॉल्स स्वीजलेन के बहुत ही खूपसरत जगह है और बर्फ के पहारों का नजारा देखने के लिए एक आधर स्थान है जब यहाँ बर्फ के पहार पिगलते हैं तो यह द्रिश्य बहुत थिक आकर्सित और देखने लायक बन जाता है आपकी जानकारी के लिए बता दे कि यह पहार पिगल कर चुना पत्थरों पर गिरते हैं इसके अलावा परियटक यहां राइन नदी में बॉटिंग का आनन्द भी ले सकते हैं ओबर होफेंड कैसल स्वीजलन का बहुत ही रॉमांटिक स्थान है और यह थून जिल के किनारे पर स्थीत एक सांदर महल होने के साथ साथ एक प्रसिद्ध एतिहासिक जगर भी है महल में कई प्राचिन समारक भी है और इसके साथ साथ बहुत बड़ा संग्रहलाई भी है जो परियटकों को यहां की स्थैली से आउगत कराता है इसके अलावा ओबर होफेंड कैसल पार्ग भी परियटकों को अपनी और आकर्सित करता है स्वीजर लेन गुमने के साथ साथ आप स्वीजर लेन के फैमस फूर्ट का स्वात चखने का भी आनन प्राप्त कर सकते हैं जो की बहुत लजीज होते हैं स्वीजर लेन के लोग इटलियान खाना बहुत पसंद करते हैं जिन में मुख्य रूप से पास्ता और पिज़ा बहुत ही फैमस है स्वीजर लेन में चॉकलेट सबसे अधिक बनती है इसलिए स्वीजर लेन में पनीर और दूद चॉकलेट भी बहुत प्रसिद्दडीज है इसके साथ ही चीज, वैसरीन जैसे खाद्य पदर पी बहुत ज़़ादा खाया जाते है दोस्तो अगर आपने स्वीजर लेन गुमने का मन बनाया है तो हम आपको बता दे कि स्वीजर लेन जाने के लिए आप साल के किसी भी महिने का चुनाव कार सकते हैं क्योंकि यहां का मौसम बहुत ही ठंडा होता है स्वीजलेन गुमने के लिए हर मौसम की अपनी खासियत होती है आप अलग-अलग मौसम में अलग-अलग गती विदियों में भाग ले सकते हैं स्वीजलेन में घरिमियों के दिनों में भी तापमन कम ही रहता है कि अपना भी तापमन करें ले अलग-अलग में जलग-अलग-अलग-जजजद निया करें